हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इस वीडियो में हम BA programme का डिसिप्लिन जो सब्जेक्ट है आपका education in India policy and practice, इसके इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि आपके एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और मैंने आपको पहले बता देती हूँ कि मैंने आपको ना इसकी ना चैप्टर जो आपका फर्स्ट है और चैप्टर फिफ्थ, इन दोनों की वीडियो प्रोवाइड कर रखी है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा होगा तो आप उसे जाकर देख लें। और अब मैं आपको एक फ्रैंकली बात बता रही हूँ कि मैंने आपको पहले ही जब मैंने वीडियो बनाई थी इसकी, तो मैंने आपको बोल दिया था कि शायद मैं आपको ये कंप्लीट ना करवा पाऊँ, क्योंकि आपका मेरे ख्याल से जो आपके पेपर हैं वो नाइन जून को हैं और इतना टाइम नहीं है कि मैं आपके लिए नोट्स प्रिपेयर करूँ और फिर उसको आपको अपलोड करके आपको प्रोवाइड करवा सकूँ। अगर मैं कर सकती तो मैं आपको ज़रूर बोलती, बट मैं नहीं कर सकती तो मैं आपको झूठा भरोसा भी नहीं दिलवाऊँगी कि हाँ आप मेरे पर डिपेंडेबल हो जाएँ कि फिर आप मेरी वीडियो का वेट करें। तो इसलिए मैं आपको झूठ कोई बात नहीं कह रही, जो रियलिटी है मैं उसी को आपको बताना चाह रही हूँ कि जिससे आप मेरे पे पूरा डिपेंडेबल ना हो, आप खुद भी अपने आप से प्रिपेयर करके जाना। ये बहुत कॉमन सब्जेक्ट है, इसमें बस आपको है ना अपना माइंड है ना ऐसे खोल कर रखना है ना कि हाँ आपको आपको अपडेट अगर आप रहते होंगे ना तो आपको ये आराम से ये सब्जेक्ट बहुत ईजी लगेगा। ये सब्जेक्ट, इस सब्जेक्ट में कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको कोई डिफ़िकल्टीज लगे। इसमें नॉर्मल जैसे क्वेश्चन आपकी नई शिक्षा नीति क्या है, इससे रिलेटेड आपको अब नई शिक्षा नीति जब आई थी हमारी तो आपने उस टाइम पर अगर पढ़ा उसको देखा होगा, आपने उस टाइम पे उसकी नॉलेज ली होगी, तो आपको जो ये सब्जेक्ट है ना, क्योंकि ये देख लो आप इसकी पॉलिसी के ऊपर ही है, इट मीन्स पॉलिसी मतलब नीति। अब नीति और नई शिक्षा नीति तो अभी फ़िलहाल में ही बनी है, तो ये तो इस पर से तो क्वेश्चन बन ही सकता है, ये तो पक्का ये कि हाँ इस पर एक ना एक क्वेश्चन इनडायरेक्ट और डायरेक्ट वे में किसी भी टाइप से आपसे पूछ सकता है पेपर में। तो आप इसको तो बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर करके ही जाना। और बाकी जो मैं आपको इस मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रही हूँ, आप उनको देख लीजिए एक बार कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। जनरल बेस पे क्वेश्चन होते हैं कि हाँ आपके माइंड पे वो डिपेंड करता है कि आप कितना वास्ट सोच सकते हैं और आप कितना अच्छे से उसको लिख सकते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि इनके कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या अनिवार्य माध्यमिक शिक्षा सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है? अब बताना कि जो माध्यमिक शिक्षा है, सेकेंडरी जो education है, क्या उसको इतना मतलब इम्पोर्टेंस देना ज़रूरी है? तो अपने तर्क में पुष्टि करनी है। अगर आपने सेकेंडरी शिक्षा है क्या उसके बारे में, आज सेकेंडरी education है क्या, आपने उसके बारे में पढ़ा होगा, तो आप इसमें आराम से अपने पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कर सकते हैं, इसके तर्क की पुष्टि कर सकते हैं कि हाँ ऐसा सही है कि गलत है, करना ज़रूरी है, इंपॉर्टेंस देना ज़रूरी है कि नहीं है। तो इसको आप अपने व्यूज़ में आराम से लिख सकते हैं। ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन है कि बहुत से विदेशी विश्वविद्यालय ना भारत में अपने कोर्स चला रहे हैं, तो व्याख्या करें कि ये कैसे संभव है। इसके बारे में तो आपको पढ़ने की थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी कि हाँ कि कैसे विश्वविद्यालय हैं जो भारत में अपने कोर्स चला रहे हैं। और सेकंड क्वेश्चन वहीं पे ये पूछ लेता है ना इसी क्वेश्चन में कि क्या एक, यह एक छात्र को किसी कोर्स को चयन करने हेतु किन महत्वपूर्ण बिंदुओं का ध्यान रखना चाहिए। तो आपको आपको तो पता ही है कि अगर आप अपना कोई भी करियर ऑप्शन चुनने जाते हैं तो आप बहुत से टॉपिक के बारे में उसको research करके आप बहुत बहुत पॉइंट्स का क्या करते होंगे, ध्यान रखते होंगे कि हाँ ये सही है कि नहीं है, इसमें जाना ज़रूरी है कि नहीं है, या ये क्या हमें बेनिफिशियल करेगा कि नहीं करेगा इन फ्यूचर। तो आप ये सब देखते हैं। तो यही चीज़ें इसमें भी लिखनी है, आपको अपने सोच से लिखना है। एक जनरल सा क्वेश्चन है कि अगर मैंने आपसे पूछ लिया कि आप अपने कोर्स का चयन करते समय किन किन बातों का ध्यान रखती हैं, कि आप अगर अपने करियर ऑप्शन में कुछ भी चुनते हैं तो आप क्या क्या फोकस करते हैं, उसको क्या क्या सेलेक्ट करने की, किस लिए आप उस सब्जेक्ट को आपने चुना होता है। तो आप ये अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिख सकते हैं कि हाँ मैं इस वजह से ऐसा करता हूँ या इस वजह से। तो इसमें भी यही चीज़ आपको करनी है, सेम इसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है। इसमें क्वेश्चन थर्ड आपका कि सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार प्राप्त करने के लिए किस तरह की कठिनाइयाँ आ रही हैं, कि जो सभी बच्चे हैं उनको क्यों नहीं शिक्षा सही से प्रोवाइड हो पा रही है, कि ऐसा क्या प्रॉब्लम आ रही है कि जो कि हमारे देश में आपने देखा है कि बहुत से संशोधन भी किए गए हैं। जो एटी सिक्स का संशोधन है वो इसी पे किया गया था कि बच्चों को चौदह साल के मतलब जो नीचे के बच्चे होते हैं उनको फैक्ट्री में काम नहीं करवाना और उनको चौदह साल तक के क्या है शिक्षा अनिवार्य होनी चाहिए, कुछ इस टाइप से आपको बोला गया था। मुझे मैंने ढंग से कम वो नहीं किया होगा, एक्सप्लेन नहीं किया होगा, तो सॉरी उसके लिए। फिर ऐसे क्वेश्चन फोर्थ है कि उदाहरण सहित समझाइए कि शिक्षा के विभिन्न क्षेत्रों में केंद्र, राज्य और स्थानिक निकायों की क्या-क्या भूमिका है। अब आपको यही बताना है कि शिक्षा के क्षेत्र के अंदर जो केंद्र सरकार है, राज्य सरकार है, स्थानीय सरकार है, वो कैसे कैसे अपनी एनरोलमेंट मतलब उसके अंदर निभा रही है शिक्षा के क्षेत्र के अंदर। आपको मैंने जब मैंने आपको फिफ्थ या फर्स्ट चैप्टर जो कराया है उसमें मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि पहले मतलब केंद्र सरकार उसके अंदर इन्वॉल्वमेंट रखा देख वो रखती थी, फिर ऐसे ही ना न्यायपालिका को भी कहने लग गए कि शिक्षा के क्षेत्र के लिए आप भी क्या करें, इसमें अपनी कुछ ना कुछ भागीदारी निभाएं। तो यही चीज़ थी। तो कैसे, और आपको ये भी पता है कि हमारी जो शिक्षा का जो ये है डिपार्टमेंट वो किसके अंदर आता है, समवर्ती सूची के अंदर आता है, है ना। यही चीज़ थी, ये नहीं है कि वो सिर्फ केंद्र देखेगा या राज्य देखेगा, ऐसा कुछ इसमें नहीं है। आपको केंद्र राज्य दोनों समवर्ती सूची यही होती है कि जिसमें केंद्र राज्य दोनों उस पर वर्क कर सकते हैं। तो यही चीज़ है कि शिक्षा के क्षेत्र को समवर्ती सूची के अंदर रखा गया। तो यही चीज़ बताई गई है कि उदाहरण देके समझाना है ना कि शिक्षा के विभिन्न क्षेत्रों में ना केंद्र, राज्य और स्थानिक निकायों की क्या क्या भूमिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में शिक्षा प्राप्त करने के लिए विभिन्न प्रकार के स्कूल हैं, जैसे निजी स्कूल हो गए, सरकारी निजी मतलब प्राइवेट स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल को मतलब निजी स्कूल की बेहतर है। अब आपको बताना है कि क्या निजी स्कूल मतलब अच्छे हैं और अच्छे हैं तो किस लिए अच्छे हैं और बुरे हैं तो किस लिए, मतलब यही चीज़ आपको बताना है कि सहायता प्राप्त क्या निजी स्कूल बेहतर है और अपने जवाब में समर्थन में कारण भी दीजिए कि आपको रीज़न भी बताना है कि हाँ अगर आप उसे अच्छा कह रहे हैं तो क्यों कह रहे हैं और अगर बुरा कह रहे हैं तो क्यों कह रहे हैं, इसका रीज़न भी आपको देना है एग्जाम्पल देकर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्वेश्चन सिक्स है कि शिक्षा के वित्तीय व्यवस्था के स्रोतों का उल्लेख इस संबंध में केंद्रीय सरकार की क्या भूमिका है, कि जो वित्तीय फाइनेंशियल जो व्यवस्था होती है कि उस स्रोतों का उल्लेख करना उसको और केंद्र सरकार की इसमें भूमिका बतानी है कि केंद्र सरकार की कितनी इसके अंदर क्या है एनरोलमेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन सेवन्थ कि भारत में प्रारंभिक स्कूलों में चल रहे मिड डे मील कार्यक्रम का विश्लेषण कीजिए। अब आप मिड डे मील, अगर आप गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट होंगे तो आपको पता होगा कि मिड डे मील हर गवर्नमेंट स्कूल में प्रोवाइड किया जाता है। और इसकी क्यों शुरुआत हुई थी स्टार्टिंग के समय में, जब बच्चों को मतलब शिक्षा के लिए आपने देखा था कि पहले ये क्यों स्टार्ट किया गया था, इसका क्या रीज़न था, इसका बहुत बड़ा रीज़न था स्टार्ट करने का, क्योंकि बच्चे हैं ना कि मतलब डेली स्कूल आएँ और उनको क्या हो सके, अच्छा भोजन मिल सके। और ये जो मिड डे मील जो ये थी ना कार्यक्रम, ये शायद नाइनटीन नाइन्टी फाइव में स्टार्ट किया गया था। तो यही चीज़ था कि इसमें आप इसको अच्छे से एक बार पढ़ लेना, क्योंकि आपकी सिलेबस का ही पॉइंट है। तो इसमें जो भी क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन जैसे अब इस वे में ना पूछ के आपको किसी और वे में पूछ लेगा, बट शायद मिड डे मील से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा की गुणवत्ता और क्षमता पर शिक्षा के निजीकरण का क्या प्रभाव पड़ा, कि प्राइवेटाइजेशन का क्या इफेक्ट पड़ा शिक्षा की गुणवत्ता पर और उसकी क्षमता पर। और इस कथन पर टिप्पणी कीजिए कि आपको इसके ऊपर क्या करना है, टिप्पणी करनी है कि ऐसा क्या प्रभाव निजीकरण का पड़ा था इसके ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की क्या भूमिका है, कि जो यूनिवर्सिटी अनुदान आयोग की क्या भूमिका है किसके क्षेत्र में, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में, हायर education के क्षेत्र में। आपका शायद यूनिट थर्ड का वो रखा है, यूनिट थर्ड से क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है, तो आप इसको एक बार दे, देख लेना अच्छे से। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आई होप आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें जिनके पास education का सब्जेक्ट है और उनको पता नहीं चला कि इसमें कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और थैंक यू इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। आपको इस चैनल पर ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्रोवाइड होती रहती हैं। और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।